हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप लोगो कू History Lesson 5 Cultural Heritage of India and North East Region का पर्ट्टु एक्स्प्रेन करूंगी और बाकी Questions-Answers भी इस वीडियो में आपको मिल जायेगा The old name of Asham was Pragyutishpur and Kamrup. Asham के प्राचिन नाम था Pragyutishpur and Kamrup. These names are found in old writings including the Ramayana, Mahabharata, Vishnupurana, Kalikapurana, Yugiri Tantra, Writings of Human Sang. ये प्राचिन नेम, Ramayana, Mahabharata, Vishnupurana, Kalikapurana, Yugiri Tantra और Hugh and Sang की writings में मिला था. The Ahums ruled the state from the 13th century. Ahum 13th century से आशम में शाशम किया था. Now we will read about Ashamist Literature. Ashamist Literature के फादर थे वकुंठनात भगवत भटचारियो. Modern Ashamist language developed हुआ था जब से Ashamist Journal अरुनुदय पाबलिश हुआ था. फिर, during the period from 10th to 14th century, the only written Ashamist literature was mostly a collection of songs called चारियो पदा. Ashamist Literature 10th to 14th century तक बिभिन्न गीत के कालेक्षन थे जिसे चारियो पदा कहते हैं. 14th century में हेम शरशती, माधक कंदली, रूत्र कंदली, हरीबर विप्ण, कभिरत्न शरशती, etc. ने पुरानस के आधार पर लिटराचार या शहित्तों का रचना किये थे. माधक कंदली was patronized by बड़ाही किंग महामनिक्क. माधक कंदली स्कू मदद किया था बड़ाही किंग महामनिक्क. माधक कंदली translated the Ramayana into Asamish, titled Shabtokhanda Ramayana, which was the first work of translation from Sanskrit into a North Indian language. माधक कंदली ने, माधक कंदली ने ही Shabtokhanda Ramayana. Asamish me translate या अनुबाद क्या था. वश्नभाइट लिटरेचर अफ आश्म. The वश्नभाइट movement was launched by Shankar Deva and Madhav Deva in the 15th century and influenced the life of the people of Asam. आश्म में 15th century को वश्नभाइट movement आरम क्या था, Shankar Deva और उनके शिश्य Madhav Deva ने. और आश्मिस लोगों के जीवन पर प्रभाब बिस्तर क्या था. This movement had a major impact on Asamish literature and a number of poetry, songs, prose, dramas, charitputhi, etc. were written. This movement का Asamish सहित्य पर बहुर प्रभाप्था, फल्शुरुप, असंख, कभिदा, poetry, songs, गीत, prose, गद्ध, drama, नाटक, charitputhi, etc. लिखा गया था. The subject matter of this literature were Ramayana, Mahabharata, Puranos, etc. Is literature के विशय बुस्तु था, Ramayana, Mahabharata, Puranos, etc. शंकर देव की किर्टन, माधब देव की नाम घुषा, बर्गित, etc. बहुत ज्यादा दिखा था. शंकर देव रोट, अंकिया नाट, लाइक, पत्नी प्रशाद, कालिया दमन, केली, गुपाल, रुक्मिनी हरन, पारिजात हरन, रामबिज, etc. शंकर्देब ने कोच अंकिया नाठ लिखा था, ओ था पत्नी प्रशाथ, कालिया दमन, केली, गुपाल, रुक्मिनी हरन, पारिजा थरन, रांबिजा, एक्सेट्रा. शंकर्देब का पहला नाठ था, चीनहा जात्रा. उनके ब्रिंदाबने बस्त्रा आशामिस उइभर्स यानि की बुनकरो की एक शांदर स्रिस्टी है. उइभर्स मिन्स बुनकर. भट्टदेब रोट कथा गीता, भगवद कथा, रत्नावली कथा, एक्सेट्रा. भट्टदेब ने कथा गीता, भगवद कथा, रत्नावली कथा, एक्सेट्रा. रचना किया था. गुबिन्दा मिस्त्र रोट पद्ध गीता लिखा था. फर्स्ट आशामिस मेगाजिन औरुनुदय 1846 में पाबलिशुआ था. रिलिजियन इस्लम धर्म आशाम में प्रथम पाया गया था 13th century में. पुआ मक्का इन हाजु इस अ होली प्लेस अफ इस्लमिक पीपल. हाजु के पुआ मक्का इस्लम धर्म के पवित्र भुमी है. दजिकिर एंड जारी रिटन बाय आजानपीर, शा मिरन आर पुआर रिलिजियस संग्स. आजानपीर केम टू आश्रम डूरिंग दे रेइन आफ गदाधर शिंहु. गदाधर शिंहा के समय आजानपीर जिसके असल नाम था शा मिरन आश्रम में आया था. उनको आजानपीर के नाम से लोग जानते थे और उसने ही विख़त जिकिर एंड जारी लिखा था. Now, the heritage of paintings of आश्रम. Paintings in आश्रम started to take proper shape from the 17th century onwards, mainly with the patroness of the kings. आश्रम में paintings आरंप हुआ था 17th century के बार आश्रम राजाओ के मदद से with the patroness of the kings, while the pictorial books were developed in the स्ट्रों. यहाँ, pictorial books यानि कि चित्रत्म किताबे विकाश हुआ था आश्रम के स्ट्रस में स्ट्र माना What do you mean by स्ट्रस? Now, question arise, what do you mean by स्ट्रस? स्ट्रस means पवित्र पर्थना भावन. Most famous pictorial books were आनन्द लाहिरी, हस्ती बिद्दर नभ, गित गुबिन्द, कुमार हरन, etc. आश्रम के प्रशिद्ध pictorial books थे आनन्द लाहिरी, हस्ती बिद्दर नभ, गित गुबिन्द, कुमार हरन, etc. The pictures were drawn with natural colors. ये इस बुक के, इस बुक के pictures में natural colors यूज किया गया था. A certain color was painted on the साची पाथ. First then, pictures of kings, palaces, deities, animals, etc. were drawn as per demand. एक certain color, यानि की निश्चित रंग पहले paint किया गया था साची पाथ पर. उसके बाद, राजाओ के, महलो के, देवी दवताओ के, जानोरो आदी के pictures विश्वय बुस्तु की मांग के अनुशर ड्रो किया गया था. The blank spaces were filled with flowers, cripples, etc. The colors mostly used were red, green, yellow, and black. और pictures के बीच में, बीच जो blank spaces था, वो flowers और कुछ उल्टा सीधा ड्रो करके भड़ दिया गया था. Pictures में, जादा तर red, green, yellow, और black color used किया जाता था. Write a short note on the architectures of आशम. आशम के बस्तु कला Majority of the old architectures in आशम were constructed in the middle age and in the patronage of the Ahums and Kuch kings. आशम के प्राचिन बस्तु कला मध्धयुक में आखुम और कुछ राजाओ के मदद से निर्मान किया गया था. The famous architectures were रंखर, कारेंखर, तलातलखर and number of temples made by the Ahum kings. आशम के प्रशिद्ध बस्तु कला, रंखर, कारेंखर, तलातलखर or other temples. They were all made by Ahum kings. The famous temples were Kamekha, Umananda, Shivadol, Joyadol, Shiva temple in Dergav and Vishwanath, Navagraha, etc. और प्रशिद्ध मंदिर है अशम का, Umananda, Shivadol, Joyadol और ये सारे temple का नाम है. The construction of multi-storied तलातलखर was started by Ahum king, Rudra Shingha. The रंखर was constructed in two-storied form for enjoying celebration of the विहु festival in courtyard. Ahum raja Rudra Shingha ने Shivadol के multi-storied याने की बहु मंजिल तलातलखर निर्मान किया था, और Shivadol के दो तला रंखर में भी विहु festival बनाने के लिए एक आंगन है. Courteard means आंगन. Write a short note on विहु festival of Ahum. विहु is the national festival of Ahum. विहु आशम का जातिय उत्षब है. त्रे विहु festivals are observed in Ahum. वहाग विहु, काति विहु and माग विहु. आशम में तीन प्रकार के विहु उत्षब मनाया जाता है. वो है वहाग विहु, काति विहु and माग विहु. वहाग विहु is celebrated from the last day of the short month, which is observed as गुरु विहु. वहाग विहु चेत महिने की last दिन से आरंभ होता है, जिसे गुरु विहु कहा जाता है. The first day of the month of वहाग is called मानु विहु. बेशाक महिने के पहला दिन कु मानु विहु कहते है. People wear new clothes on that day and the younger ones seek blessings from the elders. इसी दिन लोग नए कप्रे पहनते हैं और छोटे बडु का अशिर्वत लेते हैं. Different sports and cultural activities are organized in public places. Public places में बिभिन्न प्रोग्रम जैसे sports सांस्कृतिक अनुस्ठान आदी अनुस्ठित किया जाता है. बिहु डांस is accompanied by some instruments like धूल, पेपा, फ्लूट्स, गोगणा, एक्सेट्रा. लोग बिहु डांस करते हैं बिभिन्न धूल, पेपा, फ्लूट्स, गोगणा आदी इंस्टुमेंट्स के साथ. काती बिहु is observed on the first day of अशामिस मान्त अफ काती. काती बिहु काती महिने के पहला दिन मनाय जाता है. People observe fasting in the day and light lamps under तुल्शी and in peddy fields in the evening. इसी दिन अशाम के लोग दिन में उपवाश रख करते हैं और साम को तुल्शी पेर के नीचे दिया जलाते हैं और धान ख्यत में भी दिया जलाते हैं. माग बिहु starts on the last night of the अशामिस मान्त अफ पूश विद कम्यूनिटी फिस्टिंग. माग बिहु आरंफ होता है अशामिस महिना पूश के last night से. कम्यूनिटी फिस्टिंग यानि की समुदाई पृति भूश के साथ. कम्यूनिटी फिस्टिंग मेंस समुदाई पृति भूश. इस महिने के last दिन को उरुका कहते हैं. पीपल कॉंस्ट्रक्ट भेलाघर एंड मेजी इन फिल्स अन कम्यूनिटी फिस्ट्स आर अर्गिनाइस्ट नियार दोज. लोग मैदान में भेलाघर और मेजी बनाते हैं और शमुदाई भूश खाते हैं. On the first day of the month of Maag, the मेजी are set on fire. Maag महने के पहला दिन मेजी जलाते हैं. पीपल प्रिपेर दिफरेंट ट्रेडिशनल स्नेक्स, स्वीट्स, जॉलपन, एक्सेट्रा. लोग खाने के लिए बिभिन्न ट्रेडिशनल स्नेक्स, स्वीट्स, जलपन आधी बनाते हैं. राइट शर्ट नोट अन्दा फॉक्स संग्स अफ आशाम. जेसे मेरे संग्स, एपीजिंग संग्स, कामरुपी लुग गीत, ग्वालपरिया, लुग गीत, एक्सेट्रा. आशाम के और प्रशिद्ध गीत है आयनाम, धायनाम, टुकारी, संग्स, सिया गीत्थ, नन्गेली गीत्थ, चेरा धेक्थ, एक्सेट्रा. A number of fox song, a number of fox song artists of the state, including Khogan Mohanta, Ramishar Pathak, and Pratima Pandey Baruwa, have been honored Sangeet Natak Academy Awards, while Pratima Pandey Baruwa, a prominent fox song, fox song Kualapariya Artist, was also awarded Padvashri Award. खगेन महंत, Ramishar Pathak, और Pratima Pandey Baruwa को संगित Natak Academy Awards दिया गया था. प्रतिमा Pandey Baruwa, आशम के एक प्रशिद्ध फोक्संग Gualapariya और Gualapara Artist था, उनको भारत शरकर पदमुस्त्री Awards से शन्मानित किया था. Friends, Part 1 में मैंने 1 to 44 questions answers दिया, और इस Part में भी बाकी सारे question answers वीडियो के आंत में दिया है, और जो जो explain किया वो भी बहुत बहुत important है. अब आपको मिलेगा इस lesson के बाकी questions answers. किा आपको मिलेगा आपको मिलेगा था. झाल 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 झाल